पीपी एकसो और सटका जिमनी इलेक्शन का मारका पोलिंग का वक्ट खत्म होने में एक घंटा बाकी मलक असद खोकर और राना खालत कादरी के दर्मियान जोर का जोर नून लीग और तहरीक इंसाफ के कैंप्स में जोश और खरोश वोटर्स का टान आउट इंतहा ही कम वोटर्स को लाने के लिए मकामी राहनमा मुतहर रेख खावातीन भी पेश पेश इंशालला सौ फिसद पर उमीद हूं क्योंकि हलके की अवाम जाग चुके हैं हलके की अवाम अपने मिसाइल की जंग लड़ने निकली है और इंशालला बोर्ट पीटीए को देगे मैं अपनी जीद के लिए 100% जो है मुझे यकीन है क्योंकि इस सलके से इस से पहले जो हमारा जनरल एक्शन हुआ था उस एलेक्शन में हमारे खाजासाद रिफिक सोभा हैं वो तक्रीबान 22,000 की लीड से जहां से जीते हैं मलेक असद खोकर और राना खालत कातरी के 100% कामयाफी के दावे इलेक्शन कमिशन ने पोलिंग के लिए मुनासिब इंतिजामात किये हैं पी टी आई उमिदवार मलेक असद खोकर कामयाफी के लिए पुराजन हुकूमत ओचे हदकंडे इस्तमाल कर रही है हमारे 20-25 पोलिंग एजेंट्स को पकड़ लिया लीक उमिदवार राना खालत कातरी का अल्जाम बोले नून लीक का हलका है हम जीत जाएंगे राना खालत कातरी ने अटारी सरोबा में अपना वोट कास्ट किया PP-168 के जिमनी इलेक्शन के लिए सेक्यूरिटी के फूल प्रूफ इंतिजमा तरासी पोलिंग स्टेशन्स में से 16 हसास करा पोलींज और रेंजर्स के दस्ते मौजूर तीन हजार पोलेस एहल का ड्यूटी परता हुना CCPO और DIG आपरेशन्स का हसास पोलिंग स्टेशन्स का दौरा सेक्यूरिटी इंतिजमात का जाइजा लिया वाचा सल्मान रफीक के प्रोड़क्शन और जारी ना करने का मौनला पंजाब असमली का महौल करा आपोजिशन और हकूमत यराकीन में नौक जोंक राना महामर अकबाल और वजीर कानून राजा बशारत में तलक लामी तंदो तेज सुमलो का तबातला अदालती एकामात की मौजूदगी में स्पीकर प्रोड़क्शन और जारी नहीं कर सकता वजीर कानून राजा बशारत का बयान वजीर कानून ने गलत पात की प्रडक्शन ओर जारी करना स्पीकर का इफ्तियार है राना महावर इकपाल ओपोजिशन का एवान से बॉक आउट वालित का चेहरा देखने के लिए तड़ा परहा था मगर प्रडक्शन ओर जारी नहीं किया क्या किसी के भी प्रडक्शन ओर जारी नहीं होने चाहिए इस हवाल से कानून साजी की जाए मौलाना मौाविया आसम की असम्बली में तकरीर दस सालों में जो बोया वही काच रहे हैं चौतरी जहीर का खता स्पीकर की प्रडक्शन ओरर के मौमले पर मौतफिक का तजवी सामने लाने की हिदायत चौतरी जहीरुदीन और मौलाना मौाविया की बाते ठीक हैं हमें इसमें नहीं पढ़ना चाहिए कि मासी के हुक्मरानों ने क्या कुछ किया स्पीकर पंजाब असम्बली ये हार चीफ का मौमला रही है उन्हें दोबारा अक्तदार मिला तो ये लोग फिर ये ही करेंगे एवान का वकार बेहतर करने के लिए एक्दामाद करने चाहिए स्पीकर चौतरी पर वेजिला ही पंजाब के तमाम वज़राभी पास वजिर्याला ने सौरुसा कारकर्दगी पेश करती साबिक वजिर्याला शेवाज चरीफ के चार कैंप हाउसे थे उनमें जाती मेमाना का तहरते थे जाती मेमानों पर एक करोड रुपे से जाइब खर्च किये गए शेवाज चरीफ की सेक्यूरिटी पर दो हजार अहलकार तायुनात थे अब सिर्फ साथ एहलकार हैं आवाम को पाई पाई का हिसाब देंगे लाहूर में 56,000 कनाल अराजी बागज़ार कराई सर्फ हर बंस पुरा से पांच अरब रुपे की सरकारी अराजी पर कब्दा खत्म किया इतफाग फांच पांच से 240 कनाल अराजी बागज़ार कराई गई वजीरियाला पंजाब इसमार बुज़ार की प्रेस कांफरेंस शेहबाद शरीफ और फवाद हसन फवाद के खलाब दो हफ़तों में रेफरेंस दायर कर दें नाप की एतसाब अदालत को यकीन देहानी आशियाना इक पाल स्केंडल केस की समात के दरान विंग आफिस पेशर ना होने पर अदालत का इजहार बरहमी मुज़िन का रिमान हासल करना हो तो नाप की पूरी जीम अदालत में पहुंचती होती है बंदे को 90 रोज जिस्मानी रिमान में रखा रेफरेंस दायर करना हो तो धीले बन जाते हैं अदालत के रिमास नेफ प्रोसीक्यूटर आरिफ महमूद राना अपने ओहते से मुस्ताफी जापी वजुहात की बना पर अस्तीफा दिया मजीद कामजारी नहीं रख सकता आरिफ राना की वजाहत वाज़ा बरादरान की केस में भी आरिफ राना नाप की जाने के से पेश होते रहे वेर मुल्की असासों का मौमला वजीर आजम की बेहन अली मकान नाप के रेडार पर दो करोड चुरानवे लाग टेक्स आइद कर दिया अली मकान का असासों से मुतालिक जवाब भी मुस्तरत फीसे लेने वालों के बाद अब फीसे देने वालों की बारी बच्चों की सालाना लाग खुर रुपे फीसे अदा करने वाले अफराग एफबिया के शतंचे में जराय आमधनी की तफसिला तलब स्कूल और कॉलेजिस में सालाना तीन से चार लाग फीस अदा करने वाले वेर रेजिस्टराड अफराग को नोफिसे जाई शेहरी मुस्रे सहत और नाकिस गोश खाने से बच कए एफोर्ड अफराटी की चाउंचेब और पिंडी स्टॉप पर कारवाई मीट स्टोर और नदीम स्टोर सी पच्ची सो किलो गोश बरामर नाकिस गोश वगवैर कानूनी मस्वाकानों में तैयार किया जाता था पकडा गया गोश पांकों की भटी में जला कर तलफ कर दिया पंजाब में रेंजर्स तायनाती में तीन माह की तौसी की मंजूरी पोलेस ने रेंजर्स तायनाती में तौसी की तजवीज दी थी रमजान शूगर मिल्स केस में बड़ी जाल साजी पकड़ी कै रमजान शूगर मिल्स के गएर कानूनी नाले के हक में जाली आवामी सर्वे का इनकशाफ, नाफ का जिरे तबतीश केस में हकाइक मसख करने वाले अफरात के खलाफ का रवाई पर गोर हाई कोट का पंजाब इंस्टिट्यूट आफ काडियालोजी के सामने पैदल चलने वारों को तहफुस फराहम करने का हक मरीज और लवाहकेन प्राफिक हाडिसात का शिकार हो रही हैं पी आई सी के सामने इजाफी वाट्स ताइनात किये जाएं जस्टिस अलिय अकपर कुरेश्टी एल्टिय और सेफ सीटी अथार्टी को मौसर एकदामात का खुक्म काम नहीं करेंगे यग डॉक्टर्स की हडधर्मी बरकरार शेख जैर अस्पदाल के आउट्डोर्स के बाद इंडोर्स में भी काम बंद कर दिया वाट्ये का साथ पे रोज पी इहतजाज मरीज और लवाहकेन रुलकर परिश्टान हाल मरीज वसीहां के मुन्तजर परिश्टान है कोई बात नहीं साथी सून दा ते कोई डक्टर भी अते हैं नहीं ना कोई दातुष कितों नहीं आये ऑुपीटी बंद था हमारी दो तीन टेस्टें रहेगे ओपीडी की वजह से ओपीडी बंद है वो पेड़ी में कुछ टेस्टें होने हैं वो नहीं हो पाए मुझे जहां परेशानी है वो जी यह मुझे मेडिकल चेकप करवाना था अपना फिजिकल चेकप फूर ड्राइव में लाइसंस तिया कोई अवेलेबल नहीं है पन्जाप में कोई वन मैं शो नहीं टीम की तरहां काम कर रहे हैं चैलिंज कबूल किये जून के बाद हालाग बेटर हो जाएंगे कास्मेटिक्स कामयापी नहीं दो दर्स नतायच के लिए सब मेहनत कर रहे हैं सबाई वजीर मिया में मुद रशीद की गुफ्तगू बोले नया पाकिस्तान हाउसिंग मनसूबे का इफ्तिता अगले मा करेंगे गवरनर हाउस की दिवारे में समार करने के हुक में इमतनाई में 15 जनरी तक तोसी हाई कोट ने वफा की और पंजाब हकोमत को जवाब दाखिल करने का आखरी मौका दे दिया अब केस की समार अगले बर्स होगी जस्टिस मामूर रशीद शेख कने माक्स गवरनर हाउस को हाई कोट का सेकंड कैमपस बनाने के लिए दायर दर्पास की समार अदालत के वकला को हकूमत से हिदायत लेने के लिए 20 दिसम्बर तक मौलत विफाक्ती और सुभाई हकूमत को नोटे सारी हाई कोट का बार बार ट्राफिक कावानिन के खलाब वर्जी करने वालों के लाइसेंस मनसूख करने का होपम ओवर स्पीड करने वालों के खलाब भी कारवाई की जाए जस्टेस अरियकपर कुरेशी के दिमाज चीफ एग्जेकिटेव सेफ सीटी प्रोचेक्ट से अमल दरामत रिपोर्ट 17 दिसम्बर तक तलब हाई कोट ने अजहर सदीक एडवोकेट की दर्फ़ास पर एक कमाचारी किये लहोर के थाने तक्सीम दर्चाबंदी करती गई पंजब हकोमत को अलडिये के बजट का ख्यालाख है वजिरियाला पंजब ने कर बजट अजलास तलब कर लिया गवर्निंग बॉर्ड इजलास में अलडिये वासा और टीपा का बजट पेश किया जाएका पुलीस अबसरान और एहलकारों के लिए मयारी और सस्ते खाने की सहुलर पुर्बान लाइन में आफिसेज में तायार आईजी अमजजजावेज सलीमी ने इफ्ता किया अरिशनल आईजी अबबकर खुदाबक समेर पुलिस अबसरान भी माजूद पुलिस अहलकारों की फलाहों बहबूत के लिए तमाम वसाइल बरोईकार ला रहे हैं आईजी पंजजाव जाली तारी में इसनाफ रखने वाले कौमी और निजी एरलाइन्स के अमले के गर्द घिराता जाली अजनाफ वाले कापेड और काबन क्लू की फेरिस्ते तयार सुप्रीम कोट के हकम पर फेरिस्ते तयार की गए तर्जमान पियाई ये कहते हैं कि इस अदालत में हैं हकम पर अमल दरामत किया जाएगा ट्राफिक बारन को शौबासी महंगी पड़ गए इमाल डोट पर सरयाम असलिही की नमाईश लाहुद न्यूस पर खबर चलने पर सी सी यो का नोटेस ट्राफिक बारन को मौत तल कर दिया साबिक सुबाई वजीर कानून राना एजास की नमाज जनाजा डिफेंज जाम मस्दी फेस त्री में अदा नमाज जनाजा में जस्टिस रिटाइट पकी महमद खोकर साबिक चीफ जस्टिस हाई कोड एजास निसार समेट वुकला की कसी तादाफ में शरकर साबिक सादर पिये में डॉक्टर महमद सर्वर की रज़ा बलॉक अगबाल ताम में नमाज जनाजा अदा एहले इलाका की कसी तादाफ में शरकर करप्शन पर जीरो टॉल्फिंस की पॉलिसी पर आमल पे रहा हैं गवान पंजाब का तकरीब सकता एवान अगबाल में यूट इंपावर्मेंट सुसाइटी के जरह थमाम जश्टन अगबाल की तकरीब और सीटी ट्राफिक पॉलिस के जरह थमाम एंजेनरिंग यूनिवर्सिटी में सेमिनार सीटी उने तलबा को ट्राफिक अवर्निंग पर लेक्शर दिया वाइश्टान सरसमें तलबा की कसी तादाफ में शरकर